चलिए आज सिंपल सा coco pinkcake बनाते हैं। इसके लिए मैंने डेढ़ कप मैदा लिया है। ये cake आप चाय के साथ खाइए ना, अच्छा लगेगा। और इसके साथ ही मैंने ले लिया है कोको पाउडर, ये मैंने दो टीस्पून लिया है। फिर इसमें मिलाएंगे बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा। बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा दोनों फ्रेश होना चाहिए, रखे हुए रहेंगे तो वो रिज़ल्ट नहीं आता है। तो बेकिंग पाउडर मैंने वन टीस्पून लिया है और बेकिंग सोडा वन फोर्थ टीस्पून, और सब ड्राई इंग्रेडिएंट्स को छान लेंगे। वैसे तो छानने से सब आपस में अच्छे से मिल जाता है और एयर इनकॉर्पोरेट हो जाती है, बट एक बार स्पून से भी सब चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये मैंने लिया है दूध, करीब एक कप लिया है रूम टेम्परेचर पे, और उसमें एक चम्मच मैंने विनेगर मिला के साइड में रख दिया है कर्डल होने के लिए। अब जिस टिन में cake बनाना है तो उसमें थोड़ा सा ग्रीसिंग करके और बटर पेपर लगा देंगे या डस्टिंग कर देंगे, जो भी कन्वीनियंट हो आप वो कर दीजिए, दोनों ही ठीक है। अब एक दूसरे बड़े बोल में हम लेंगे एक कप से थोड़ा कप मैंने चीनी पाउडर लिया है और उसमें मिला दिया है one third cup oil. Oil tasteless होना चाहिए, जिसमें कोई भी फ्लेवर नहीं हो, और इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि थोड़ा उसमें एयर आ जाए। अब इसमें जाएगा वन फोर्थ कप दही। दही फ्रेश होना चाहिए, खट्टा नहीं होना चाहिए। जितने भी लिक्विड इंग्रेडिएंट हैं उनको ही हमें अच्छे से मिक्स करना है या बीट करना है। ड्राई इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद हमें ज़्यादा नहीं बीट करना है। ये मैंने ज़रा सा रेड कलर मिला दिया है, तो इससे कोको पाउडर और ये मिल के एक बहुत अच्छा सा कलर आता है। कलर पूरी तरह से ऑप्शनल है। अब हम इसमें ये ड्राई इंग्रेडिएंट जो है वो मिलाते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। ड्राई इंग्रेडिएंट्स हमें एक बार में सारा नहीं डालना, डालेंगे उसको मिक्स करेंगे, फिर दूसरी बार डालेंगे। और ये कडल किया हुआ दूध, हमें यदि थोड़ा गाढ़ा लग रहा है टेक्सचर तो हम दूध मिलाते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। इसको हमें ओवर बीट नहीं करना है, बस इतना मिक्स करना है कि सारी चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएं। अब इसमें मैंने वेनिला एसेंस और आधा नींबू का रस डाल दिया है। नींबू हमें ऑलमोस्ट लास्ट में डालना है। और अब ये सारा बैटर अच्छे से रिबन कंसिस्टेंसी आ गई है, तो हम इसको अब टिन में शिफ्ट कर देंगे। उसके पहले मैंने कढ़ाई को प्री हीट कर लिया था, अच्छे से ढक के करीब पाँच सात मिनट प्री हीट कर लिया था। अब उस कढ़ाई में हम ये अपना cake का बैटर रख देंगे। तो अच्छे से बराबरी से रख दीजिए और ढक दीजिए कि ताकि एयर कहीं से निकले नहीं। और ये करीब तीस से पैंतीस मिनट लगा मुझे। तो पहले एक बार चेक कर लेते हैं ये टूथपिक से। तो ये देखिए चेक किया बीच में तो थोड़ा सा ये देखिए पेस्ट चिपक रहा है। That means कि पाँच सात मिनट के लिए और रखेंगे और ये cake रेडी हो गया है।
तो अब इसको डीमोल्ड कर लेते हैं और इसका बटर पेपर निकाल देंगे। और बिल्कुल सिंपल ही cake है तो इसके लिए मैंने कुछ नहीं किया है। इसमें सिर्फ शुगर पाउडर को ऊपर से ये छन्नी की मदद से पूरा स्प्रेड कर दिया और बस अपने मनपसंद शेप में आप इसको काट लीजिए और एंजॉय कीजिए। हाँ, एक बात, cake ठंडा होने के बाद हमें डीमोल्ड करना है, गरम-गरम में नहीं करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं कट रहा है जिस तरह से, उससे ही पता चल रहा है कि कितना सॉफ्ट cake आया है। तो ये जब एक बार आप खाएंगे तो आपको समझ में आएगा कि कितना टेस्टी, कितना सिंपल है, ज़्यादा कुछ चीज़ें नहीं डली हैं। तो आप ही बनाइए और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए।